Prolonged fasting, intermediate fasting, crescendo fasting, one meal a day fasting, एक body के लिए क्या-क्या करे, इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे अलग-अलग टाइप के fasting के बारे में। उसमें से फर्स्ट है OMAD fasting. इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है one meal a day fasting. ये आजकल बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन कर रहा है। सो एसेंशियली ये एक इंटरमीडिएट fasting का एक फॉर्म है। इसमें 23 आवर या 23 एंड हाफ आवर fasting में होता है। एक ही मील एक दिन में लिया जाता है, उसमें सारा कैलोरी, जितना भी आपका एक डाइट का कैलोरी है, जो भी आपका body वेट के हिसाब से आपको कैलोरी इंटेक करना है, वो सारा कैलोरी आप एक मील में ही लेते हैं। ये थोड़ा इंटेंस साउंड कर रहा है, मगर ऑनेस्टली ये एक्चुअली इंटेंस है। मोस्ट कॉमनली देखा जाए तो लोग इंटरमीडिएट fasting के बारे में जानते हैं, जिसमें 16 आवर का fasting रखना पड़ता है और 8 आवर का ईटिंग विंडो होता है। तो इस वीडियो में मैं आपका इंटरमीडिएट fasting 16:8 और OMAD fasting को कंपेयर करूंगा। और भी एक fasting है जिसका नाम है 3 स्क्वायर मील अ डे। एक मील मॉर्निंग में लेना पड़ता है, एक मील मिडी में लेना पड़ता है, मतलब, अ, अराउंड आफ्टरनून, और एक नाइट को ले-, लेना पड़ता है। तो इसके साथ भी कंपेयर करूंगा। तो फर्स्ट मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि एक स्टडी को पब्लिश किया गया था American journal of clinic investigation में। 8 वीक का स्टडी था जिसमें दो ग्रुप को फॉर्म किया गया था। एक जो ग्रुप था उसको 3 स्क्वायर मील अ डे दिया गया, मॉर्निंग, मिडी मतलब आफ्टरनून और नाइट को, और एक ग्रुप को 1 मील अ डे दिया गया। टोटल नंबर ऑफ जो कैलोरी था दोनों ग्रुप को इक्वल दिया गया उन लोग के body वेट के हिसाब से। मतलब जो 3 स्क्वायर मील अ डे था उनका जो कैलोरी था उसको डिवाइड कर दिया गया था 3 मील्स में, और जो 1 मील अ डे था उनको एक ही बार जो मील दिया जाता था वो एक दिन में, उसमें सारा कैलोरी दिया जाता था उन लोग के body वेट के हिसाब से। 8 वीक का स्टडी था। 8 वीक का स्टडी जैसे ही खत्म होता है तो वो लोग जब रिजल्ट देखते हैं तो देखा जाता है कि दोनों का जो वेट है ऑलमोस्ट सेम है। हाउएवर जो 1 मील अ डे कर रहे थे उनका 4.6 पाउंड लॉस हुआ 8 वीक में, और जो 3 स्क्वायर मील अ डे कर रहे थे उनका 3.9 पाउंड, अ, लॉस हुआ 8 वीक में। तो देखा जाए आप एवरेज या आप कंपेयर करोगे तो दोनों का ऑलमोस्ट सेम weight loss हुआ। बट देखा जाए जो ग्रुप था जो 1 मील अ डे कर रहे थे उनका कहीं ना कहीं वह 3 स्क्वायर मील्स अ डे वाले से ज़्यादा पाउंड लॉस हुआ। बट ये स्टडी मुझे कन्विंस नहीं किया। तो चलो दूसरा स्टडी देखते हैं जो पब्लिश हुआ था जर्नल ऑफ ट्रांसलेशनल मेडिसिन में, जिसमें 16:8 fasting और 3 स्क्वायर मील fasting को कंपेयर किया गया था। इसमें भी दो ग्रुप बनाया गया था, एक 3 square meal a day group और एक 16:8 fasting ग्रुप।
जो three square meal a day वाले ग्रुप था उनको 8 ए एम, 1 पी एम और 8 पी एम को मील दिया जाता था, और जो सिक्सटीन इज टू एट वाले ग्रुप था उनको 1 पी एम, 4 पी एम और 8 पी एम को मील दिया जाता था। जो कैलोरी इंटेक था, ग्रुप ए और ग्रुप बी बोल सकते हैं, तो ग्रुप ए वाले को भी सेम कैलोरी इंटेक दिया जाता था उनके body वेट के हिसाब से, और ग्रुप जो सिक्सटीन इंटू एट था उनको भी सेम कैलोरी इंटेक दिया जाता था आ, उनके body वेट के हिसाब से। एट दी एंड जब रिजल्ट आया तो देखा गया कि सबका जो वेट है ऑलमोस्ट दोनों ग्रुप के सेम थे, बट एक डिफरेंस फाइंड किया गया कि जो सिक्सटीन इज टू एट वाले ग्रुप था उनका ऑलमोस्ट सिक्सटीन परसेंट ज्यादा फैट लॉस हुआ three square meal a day वाले से। देखा जाए जब आप fasting करते हो तो बहुत कुछ रोल प्ले करता है आपके body में, जैसे आपका इंसुलिन लेवल, आपका ग्लूकोज लेवल, ये सब चीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। और अब जब सिक्सटीन इज टू एट मील कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो कि सिक्सटीन आवर का fasting कर रहे हो और एट आवर आप ईटिंग विंडो रखे, तो उस एट आवर में आप अपना food इंजॉय कर पा रहे हो। वन मील अ डे में आप सिर्फ एक मील ले रहे हो और पूरे body को आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दे रहे हो ट्वेंटी थ्री आवर या twenty three and half hour के लिए। तो देखा जाए वन मील अ डे या three square meal a day ये कोई रियलिस्टिक नहीं है। और एट लास्ट आप मेरा ओपिनियन पूछोगे तो सिक्सटीन इज टू एट fasting अच्छा है, बेटर है वन मील अ डे या three square meal a day से। और सिक्सटीन इज टू एट आपको जो fasting है ये आपको करना है तो वीक में दो बार या तीन बार बहुत अच्छा है करना, आपको body को शॉक मिलेगा और आप डाइट एक अच्छा प्लान बनाओ जो पूरा वीक करो और दो से तीन बार आप सिक्सटीन इज टू एट fasting आप वीक में कर सकते हो, जिससे आपका body अच्छा शॉक हो जाएगा, आपको चेंज मिलेगा, आपको फ्रेश फील होगा। और even one meal a day आप करते हो और उससे आपको रिजल्ट मिलेगा, मैं आपको बता रहा हूँ आपको रिजल्ट मिलेगा, फैट लॉस होगा, मगर आपके body के अंदर के हार्मोन डिस्टर्ब हो जाएंगे, इंसुलिन लेवल डिस्टर्ब होगा, ग्लूकोज लेवल डिस्टर्ब होगा, जिससे आपका body को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होगा, बहुत ज़्यादा अफेक्ट होगा। तो generally one meal a day आपका body का फैट बर्न करेगा, बट ये सस्टेनेबल रहेगा। सिक्सटीन इज टू एट में आप मील भी इंजॉय कर पाओगे और ये सस्टेनेबल नहीं रहेगा और आप अच्छे से इसको इंजॉय भी कर पाओगे। तो आप अपना ओपिनियन बनाओ, आप अपना एडुकेटेड डिसीजंस लो और आप बहुत ज़्यादा समझदार हैं, मुझे मालूम है, तो उस हिसाब से आपको क्या आपको करना है, आपको अपना body को किस हिसाब से बनाना है, किस हिसाब से आपको अपने body को अच्छा रखना है, ये समझो और उस हिसाब से आप डिसीजन लो। तो ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होता है। आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है, कुछ भी समझने में आपको तकलीफ होता है तो आप मुझसे वो चीज़ ज़रूर पूछे और जल्दी ही मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, take care.